तो फ्रेंड्स सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं congratulations you are eligible for fast cash revolving line of credit. यहां मुझे मिला हुआ है किस्त के द्वारा 11,000 का लोन लाइन ऑफ क्रेडिट, जिसे मैं ईएमआई पे करके अगेन एंड अगेन इसको यूज में ले सकता हूं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, नीचे आप देख सकते हैं यहां पे सैंक्शन लेटर भी मुझे मिल चुका है। यहां पे इसे मैंने डाउनलोड कर लिया है। आप देखिए यहाँ पे मेरा नेम ऊपर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी, अप्रूवल डेट, यहाँ पे loan amount, interest rate, interest amount, validity, amount हमें कितना पे करना है, यहाँ पे को लेंडिंग रेशियो क्या है, पूरा का पूरा डिटेल यहाँ सैंक्शन लेटर में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आप यहाँ से लोन अगर लेते हैं तो। फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में स्पेशली मैं आपको यही दिखाने वाला हूं पूरा लाइव प्रोसेस के साथ कि किस्त से किस तरीके से आप यहां instant loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इंस्टेंटली अपनी जरूरत को पूरा कर सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि ये लोन किस कंडीशन में आपके लिए फायदेमंद होगा और किस कंडीशन में आपके लिए ये घाटे का सौदा हो सकता है। तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। और हाँ, एक बात और, यहां एक एक वर्ड जो मैं बोलूंगा प्लीज आप उसको ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से सुनने के बाद ही सही डिसीजन लीजिएगा कि आपके लिए यहां से लोन लेना सही होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें और साथ ही साथ मुझे जाके इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरीके से ये 11,000 का लोन मुझे किस्त से मिला यहाँ पे केवल और केवल आधार कार्ड का यूज करते हुए।
यहाँ पे हमने किस्त एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ तीन ऑप्शन आ रहे हैं लॉगिन के लिए। या तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, दूसरा जो नीचे का ऑप्शन है गूगल से यानी जीमेल के थ्रू आप कर सकते हैं, तीसरा फेसबुक। तो हम यहाँ पे कर रहे हैं अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन। ये यहाँ पे ओटीपी ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका है और हम अंदर लॉगिन हो चुके हैं। अगर आपका ओटीपी डायरेक्टली नहीं डिटेक्ट हो रहा है तो आप इसे अलग से डाल सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ कुछ परमिशंस मांगा जा रहा है जिसमें आपका एसएमएस है, लोकेशन है और फोन स्टोरेज की आपकी परमिशन मांगी जा रही है। तो ये सारे के सारे परमिशंस यहाँ पे फटाफट मैं दे देता हूँ। अभी यहाँ लोकेशन का भी परमिशन मांगा जा रहा है तो लोकेशन का भी परमिशन मैंने यहाँ पे दे दिया। अब ये देख सकते हैं सामने इंटरफेस ओपन होके आ चुका है, जिसमें सबसे पहले गेट instant loan का ऑप्शन आ रहा है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट हैंड साइड में लोन्स का एक ऑप्शन आ रहा है, जिसमें क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा अगर आपका कोई लोन चल रहा है तो। यहाँ पे मेरा कोई भी लोन अभी नहीं चल रहा है। नेक्स्ट में आप देख सकते हैं अगर आपका कोई लोन ऑलरेडी यहाँ क्लोज हो चुका है, आपने लेके उसे पे कर दिया है, तो वो यहाँ पे आपका उसका पूरा का पूरा डिटेल दिखाई देगा। देख सकते हैं गेट instant loan का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जहाँ पे थर्टी थाउजेंड तक का लोन मिल जाएगा, ऐसा मुझे शो किया जा रहा है क्रेडिट लिमिट। चलिए यहाँ let's start पे मैंने क्लिक कर दिया।
अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमें अपना पैन कार्ड डालना है ऊपर एंड पैन कार्ड डालने के बाद से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में सबसे ऊपर मेरा नेम दिखाई दे रहा है, यहाँ मेल या फीमेल हमें चूज करना है, हमने मेल चूज कर लिया। नेक्स्ट आप हमारा डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज करना है। आफ्टर that marital status हमें चूज करना है एंड then हमें हमारा फादर नेम एट लास्ट में यहाँ नीचे डालना है एंड उसके बाद से प्रोसीड का जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर हमें क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमें हमारा पूरा पूरा एड्रेस डालना है, जिसमें सबसे पहले हमारा फ्लैट नंबर, then हमारा एड्रेस वन होगा, टू होगा, हमारा यहाँ उसके बाद से लैंडमार्क एक डालना है। उसके बाद से आप जहाँ पे रह रहे हैं उस जगह का करंट जो पिन कोड है उसको आपको डाल देना है एंड प्रोसीड बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसमें हमें सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड, ओन बिजनेस, इन दोनों में से कोई भी सेलेक्ट करना है, तो हमने यहाँ सेलेक्ट कर लिया सैलरीड। अगर आप बिजनेसमैन हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप इसको चूज कर सकते हैं नेक्स्ट वाला। तो हमने सैलरी चूज कर लिया। अब यहाँ पे देखिए हमारा करंट जो प्रोफेशन है उसका नेम यहाँ पे डालना है। जो भी आप जॉब कर रहे हैं वो उसका नेम आप यहाँ पे डाल देते हैं कि किस प्रोफेशन में आप हैं। नेक्स्ट आपका देख सकते हैं ग्रॉस मंथली इनकम आपका कितना है, यानी टोटल आपका इनकम कितना है। नेट की यहाँ पे बात नहीं की जा रही है, टोटल जो इनकम है आप वो यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पे टीचर हूं, मैंने टीचर डाल दिया। Thirty thousand gross monthly income मैंने अपना यहाँ पे डाल दिया। नेक्स्ट सैलरी हमारा कैसे आता है, तो हमने यहाँ पे चूज कर लिया यहाँ पे बैंक ट्रांसफर। अब नेक्स्ट में अगर कोई भी ईएमआई चल रही है, तो हमारी अभी कोई भी ईएमआई नहीं चल रही है, तो हमने प्रोसीड बटन पे यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं यहाँ हमें क्या करना है, हमें रेफरेंस डालना है। तो एक रेफरेंस हमारी फैमिली से होगा, जो कि या तो फादर या मदर या स्पाउस कोई भी हो सकता है। तो हमने यहाँ पे स्पाउस सेलेक्ट कर लिया। इनका क्या करना है, आपको नंबर डालना है और उनका नेम डालना है। सेकंड रेफरेंस में आपका कोई भी एक फ्रेंड हो सकता है, उसका फोन नंबर और उसका नेम डाल देते हो। और थर्ड में भी आपको अपने किसी फ्रेंड का ही फोन नंबर और यहाँ पे नेम उसका डालना है और प्रोसीड वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में देख सकते हैं अब अपना केवाईसी हमें करना है, जो कि डिजी लॉकर के थ्रू यहाँ पे बोला जा रहा है हमारे डिटेल्स को फेच करने के लिए। तो हमें इसके थ्रू अपनी केवाईसी कंप्लीट करनी है, अपना आधार डिटेल यहाँ पे देना है। तो देखिए मैंने एक बार इस पे क्लिक कर दिया। हमारे पास जो भी आधार से कनेक्ट नंबर होगा उस पे ओटीपी आएगा, हम ओटीपी डालेंगे और हमारा आधार यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। पहले हमें अपना आधार नंबर डालना है एंड नीचे जो सिक्योरिटी कोड दिखाई दे रहा है वो सिक्योरिटी कोड हमें डालना है यहाँ पे एंड नेक्स्ट के बटन पे हमें क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे देखिए हमारे पास ओटीपी आएगा, हमें यहाँ पे ओटीपी डालना है, जो भी आधार से लिंक्ड हमारा मोबाइल नंबर होगा वहां पे ओटीपी आएगा, उस वो ओटीपी हमें यहाँ पे डाल देना है और कंटिन्यू बटन पे हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब सामने यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज आ रहा है कि मेरा डिजी लॉकर के थ्रू ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है, तो मुझे अपना जो सिक्योरिटी पिन है वो यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे अलाउ कर देना है कि हम अपना कंसेंट दे रहे हैं किस एंड्रॉयड ऐप को हमारी जो डिटेल्स है उसको यूज करने के लिए। अब देखिए fetching the document from DigiLocker, DigiLocker के थ्रू हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, हमारा आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे एक सेल्फी हमसे लेने के लिए बोला जा रहा है, तो हमने सेल्फी यहाँ पे ले लिया, यूज this photo पे हमने क्लिक कर दिया। अगर आपकी सेल्फी अच्छी यहाँ पे नहीं आ रही है, प्रॉपर नहीं आ रहा है, तो आप रीटेक करके या दोबारा यहाँ पे दोबारा से अपनी सेल्फी ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे दोनों स्टेप हमारे कंप्लीट हो चुके, हमारा आधार भी यहाँ पे वेरीफाई हो चुका और हमारी सेल्फी भी वेरीफाई हो चुकी। अब यहाँ नीचे एक बटन आपको दिखाई दे रहा होगा कंफर्म एंड कंटिन्यू का, बटन पे हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स सामने यहाँ पे देख सकते हैं 11,000 की यहाँ पे लिमिट मुझे ऑफर हुई है, 11,000 का लोन मुझे मिल पा रहा है। यहाँ पे डिसबर्स जिसमें से मुझे किया जाएगा ओनली आपका 8,988 रुपीज और उस पे मुझे 62 डेज के लिए यहाँ पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा 18% का। ओ my God, ये बहुत ही ज्यादा हाई है। एनुअलाइज अगर रेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए 52% के आसपास यहाँ एनुअल हमें इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा, जो कि बहुत ही हाई है। यानी कि जब तक आपको बहुत ही ज्यादा इमरजेंसी ना हो प्लीज आप यहां से लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि एक बार आपने लोन ले लिया तो डेफिनेटली आपको ये अमाउंट पे करना ही पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि ये आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी है, जिससे कि अगर आप यहाँ पे लोन रिपे नहीं करते हैं तो आपका जो क्रेडिट हिस्ट्री है वो खराब हो सकती है। तो ये डेफिनेटली आप इसका ध्यान रखें। यहाँ पे देखिए दो इंस्टॉलमेंट आपको यहाँ पे पे करनी है, क्योंकि 62 डेज के लिए आपको ओनली ये लोन मिल रहा है। पहला इंस्टॉलमेंट का डेट यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं 30 जनवरी 2023 यहाँ पे दिया हुआ है। चूंकि मैं आपका दिसंबर लास्ट में ये 30 को मैं ये जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो उसके अकॉर्डिंग दिखा रहा है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपका 5626 रुपीज यहाँ पे मुझे देना पड़ रहा है। लेकिन ये देखिए कि जो डिस्बर्सल अमाउंट है मेरे अप्रूव्ड अमाउंट से पहले ही 2000 रुपये के लगभग वहां डिडक्ट कर लिया जा रहा है, काट लिया जा रहा है। हमने आप देख सकते हैं फीस स्ट्रक्चर इसका, तो यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग फी के लिए 440 रुपीज लिया जा रहा है। Then आपका सब्सक्रिप्शन फी है ये 55 रुपीज लिया जा रहा है। क्रेडिट इंफॉर्मेशन फी 55 रुपीज लिया जा रहा है। Then one time इस क्रेडिट को एक्टिवेट करने के लिए 1155 रुपीज लिया जा रहा है। Then इस पे जीएसटी लिया जा रहा है। तो इतने तरह के चार्जेस आपको पहले ही यहाँ पे देना पड़ रहा है, जो टोटल अराउंड आपका 2000 के आसपास हो जा रहा है। और ये 2000 का अमाउंट आपके 11,000 के अमाउंट से पहले ही डिडक्ट करके एंड then आपके अकाउंट में यहाँ पे भेजा जाता है आपका यहाँ पे eight thousand nine hundred eighty eight rupees. Friends यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट इंस्टॉलमेंट बन रही है हमारी five thousand four hundred fifty eight rupees का, जिसमें कि जो टोटल हमें रीपेमेंट करना है वो आपका five thousand six hundred twenty six rupees यहाँ पे करना है, क्योंकि इसमें प्लस हो जा रहा है हमारा इंटरेस्ट। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ड्यू डेट की अगर बात करें तो 30 जनवरी 2023 यहाँ पे दिखा रहा है। एंड सेकेंड इंस्टॉलमेंट आप देख सकते हैं five thousand five hundred forty two rupees, जिसमें कि आपका 85 रुपीज का ओनली इंटरेस्ट लग रहा है यहाँ पे। एंड टोटल जो रीपे हमें करना है अमाउंट वो करना है five thousand six hundred twenty seven rupees. तो देखिए, देखिए इंटरेस्ट रेट तो यहाँ पे ज्यादा है ही है इन कंपैरिजन टू अगर हम बैंक्स की बात करें तो, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ हैवी चार्जेज आपको पे करने पड़ रहे हैं कई तरीके के, तो वो यहाँ पे काफी बर्डन आपके ऊपर हो जाएगा। तो आपको अगर इमरजेंसी हो तभी आप यहाँ से लोन लें, नहीं तो आप यहाँ से लोन न लें। किसी आप बैंक में ट्राई कर सकते हैं या अदर किसी ऐसे एनबीएफसी में ट्राई करें जहां पे आपको बहुत ही आसानी से और कम इंटरेस्ट रेट पे लोन मिल जाए। आसान तो यहाँ का भी प्रोसेस है, लेकिन इंटरेस्ट रेट काफी यहाँ पे हाई है, साथ ही साथ चार्जेस भी यहाँ पे बहुत ही ज्यादा हाई हैं। जो लोन हमें मिलेगा kissht App नहीं देगा, बल्कि आप देख सकते हैं नीचे आरबीआई रजिस्टर्ड एक एनबीएफसी है जो कि mass financial services private limited के नाम से है। इसी के नाम से हमें ये लोन यहाँ पे दिया जाएगा। जो भी डॉक्यूमेंटेशन होगा हमारा इसी के नाम से होगा, जो भी एग्रीमेंट होगा लोन का इसी कंपनी के नाम से यहाँ पे होगा। तो फ्रेंड्स आगे इस लोन को लेने के लिए ये ऐड बैंक का जो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस पे हमें क्लिक करना है और आगे हमारी जो बैंक डिटेल्स हैं उनको ऐड करना है। अगर बात करें तो सबसे पहले आपको अपना आईएफएससी कोड यहाँ पे डालना है, देन आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है, अपने अकाउंट नंबर को दोबारा से डाल के यहाँ पे कंफर्म करना है। अकाउंट होल्डर का नेम, जिस अकाउंट में आप अपना पैसा लेना चाहते हैं वो आपको डालना है। देन आपको सेलेक्ट करना है ये आपका सेविंग अकाउंट है, करंट है या ओवरड्राफ्ट है या अदर है, इनमें से कोई भी ऑप्शन आप एक सेलेक्ट करते हैं और प्रोसीड के बटन पे आप क्लिक कर देते हैं। फ्रेंड्स इतना करते ही आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाता है। देन नेक्स्ट स्टेप में आप अपना लोन अग्रीमेंट यहाँ पे साइन करते हैं। यहाँ पे ऑटो डेबिट आपको करना पड़ता है और आपका लोन आपके अकाउंट में डिसबर्स कर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये रही आज की पूरी पूरी डिटेल्स इस एप्लीकेशन से, kissht एप्लीकेशन से इंस्टेंट लोन लेने की। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्दी मिलेंगे इसी तरीके के एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाबा एंड टेक केयर।